अब्रॉड की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस आपके घर में आ रहे हैं, जम्मू में आ रहे हैं, होटल रेडिसन ब्लू में।
ये फर्स्ट टाइम इवेंट हो रहा है ऐसा पूरे जम्मू में, किसी ने इतने बड़े लेवल पर ऑर्गेनाइज किया हो, जहाँ पे हर कंट्री से 5, 6, 7, 8 कॉलेजेस आ ही रहे हैं।
वो लोग तो आपका इंटरव्यू करते हैं कि आप कैपेबल हो नहीं वहाँ उनकी यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, उनके कॉलेजेस में जाने। ये पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि स्टूडेंट डिसाइड करेगा कि आप कैपेबल हो नहीं हमें पढ़ाने के लिए।
सब बच्चे जो जाना चाहते हैं, जो इच्छा रखते हैं बाहर जाने की, वो हमारे पास ना आके डायरेक्ट डेलीगेट्स के साथ बैठ के डिस्कस करें अपनी फाइल, सो दैट कि उनको ये पता चल सके कि वो स्टैंड कहाँ कर रही है उनकी फाइल, क्या वो एलिजिबल हैं या नहीं हैं।
ये केसी ओवरसीज के जो बच्चे आपसे एजुकेशन ले रहे हैं, वही इसका हिस्सा बनेंगे या सबके लिए ओपन है?
ये सर सबके लिए ओपन है, बिल्कुल फ्री एंट्री है।
हमें वहाँ का ना कॉलेज का पता नहीं, यूनिवर्सिटी का पता है। सो ये जो फेयर होगा, इस फेयर के अकॉर्डिंग हमें पता चला कि बाहर के कॉलेजेस, बाहर के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो कैसे हैं, हमें बाहर जाके कौन सी फैसिलिटीज़ मिलेगी, कौन सी नहीं मिलेगी।
हमें ये अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है कि हम डिसाइड कर सकें कि वो ट्यूटर हमारे पढ़ाने के लायक भी है या नहीं है।
ऑन स्पॉट असेसमेंट करेंगे उनकी प्रोफाइल की बच्चों की, अगर वो एलिजिबल हैं वो ऑन स्पॉट उनको बता के जाएंगे।
इंफॉर्मेशन वो जो आप तक पहुंचानी बेहद ज़रूरी होती है, इस इंफॉर्मेशन का आप सबको इंतज़ार है, लेकिन ऐसी इंफॉर्मेशन आपको सोशल मीडिया पे नहीं मिलती है। The state Sentinel ये कोशिश करता है उन पेरेंट्स तक, उन बच्चों तक पहुंचा जाए जिनके लिए ये इंफॉर्मेशन, ये सूचना बेहद ज़रूरी है। उनकी ज़िंदगी का ये टर्निंग पॉइंट होगा अगर उनको सही हब मिल जाए। आप ध्यान से सुनिएगा जो मैं कहने जा रहा हूं। केसी ओवरसीज एजुकेशन फेयर ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। अक्सर होता क्या है, आपको अब्रॉड जाना है, Canada, Australia, UK, New Zealand, America, कहीं भी आपको स्टडी के लिए जाना है, आपको स्टडी वीज़ा चाहिए। आप एजेंट के पास जाते हो, प्रोसेस स्टार्ट होता है। अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आपको वीज़ा आ जाएगा। आप वहां जाकर देखते हो कौन सा कॉलेज है, कौन सी यूनिवर्सिटी है, यहां आपको जाना है। इससे पहले आप बिल्कुल ब्लैंक होते हो, सिर्फ आपके पास एक नाम होता है कॉलेज का कि मुझे इस कॉलेज में जाना है, वहां का वीज़ा है, वहां मुझे पढ़ाई करनी है। लेकिन केसी ओवरसीज ने आपके लिए ट्रांसपेरेंसी, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कर दी चीज़ें। आपको ये जानकर हैरानी होगी, ओवरसीज एजुकेशन फेयर इस इतवार को, संडे को एक मेला लगने जा रहा है होटल रेडिसन ब्लू में। यहां पर वो सभी अब्रॉड की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस आपके घर में आ रहे हैं, जम्मू में आ रहे हैं होटल रेडिसन ब्लू में। वहां पर वो सभी जो उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं वो यहां आएंगे, आप बच्चों से मिलेंगे, पेरेंट्स से मिलेंगे।
ये आप डिसाइड करोगे कि आपको किस कॉलेज में जाना है। ये पहली बार 2017 में हुआ था, तब भी केसी ओवरसीज ने ये कंडक्ट करवाया था। अब 2022 में वो सभी स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज जम्मू में आ रही हैं। आइए मैं अब आपको अंदर ले जाता हूं। केसी ओवरसीज इतनी ट्रांसपेरेंसी के साथ कैसे काम करता है, बिल्कुल पेरेंट्स स्टूडेंट्स को उस कॉलेज यूनिवर्सिटी के सामने बिठा देता है कि फैसला आप कीजिए, आपको कहां जाना है। ये पांच कंट्री के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो आ रहे हैं, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके और अमेरिका, स्वीडन, छह। ये लोग इस इतवार को होटल रेडिसन ब्लू में आ रहे हैं। आप इस मेले का हिस्सा बनिए। हो सकता है कि ये मीटिंग जो है आपकी जिंदगी बदल दे, आपके बच्चों के लिए सार्थक साबित हो। अभी अंदर जाके पता करते हैं कि केसी ओवरसीज ये सब किस तरह से मैनेज करता है। यही केसी ओवरसीज का वो क्लासरूम है, यहाँ जो बच्चों ने सपने देखे हैं वो पूरे किए जाते हैं, उन सपनों को हकीकत में बदला जाता है। यहाँ कुछ स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे बात करने की कोशिश करूंगा। आपका नाम क्या है?
आरुषि।
आरुषि जी, कहाँ जाना है आपको?
यूके।
यूके स्टडीज़ के लिए।
हाँ जी।
तो केसी ओवरसीज किस तरह से आपको पढ़ाई कर रहा है, लगता है कि हो जाएगा?
हाँ जी, क्योंकि यहाँ के टीचर्स बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और इसलिए मुझे लगता है कि हो जाएगा।
आप पहली बार यहाँ आईलेट्स के लिए आए हैं यहाँ आपने कौन सी कंट्री बताई?
हाँ जी, आईलेट्स के लिए।
यूके।
यूके।
अच्छा, मुझे ये बताओ कि इतवार को ये केसी ओवरसीज़ एक फेयर करवाने जा रहा है, education fair, hotel Radisson Blu में। यहाँ वो सभी यूनिवर्सिटी, सभी कॉलेजेस जो हैं वो आपके शहर जम्मू में आ रहे हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे आ रहे हैं, आप लोगों से मुलाकात करेंगे। आप जा रहे हो वहाँ पे?
हाँ जी।
ये कितना सही है?
मुझे लगता है ये बहुत अच्छा है, क्योंकि अगर हम वहाँ यूके जा रहे हैं तो वो हमारे लिए बहुत ही मतलब स्ट्रेंजर कंट्री है, तो तो अगर हम वहाँ जाएंगे तो इंटरेक्ट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या है वहाँ पे, कैसे करना चाहिए।
एब्सोल्युटली। तो ये लगता है कि ये मेला इस तरह का होता है कि वो लोग तो आपका इंटरव्यू करते हैं कि आप कैपेबल हो नहीं वहाँ उनकी यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, उनके कॉलेजेस में जाने के लिए। ये पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि स्टूडेंट डिसाइड करेगा कि आप कैपेबल हो नहीं हमें पढ़ाने के लिए।
हाँ जी।
ये रहेगा ना, दोस्ती भी हो जाएगी उनसे, बातचीत भी हो जाएगी। तो ये आप इसको अटेंड करने के लिए जा रहे हैं?
हाँ जी।
चलो, ऑल द बेस्ट, आपका यूके का सपना पूरा हो जाए। केसी ओवरसीज में स्टूडेंट इस वक्त पढ़ रहे हैं, सिर्फ वो ही पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इस मेला में, इस फेयर में। कोई भी आ सकता है जो इच्छुक है बाहर जाने के लिए। एक बार मैं फिर आपको बता दूं, छः कंट्री, उसमें सबसे पहले Australia, America, New Zealand, UK, Sweden और कनाडा। इन सब की यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो संडे को आ रहे हैं होटल रेडिसन ब्लू में। मुझे लगता है कि ये अपॉर्चुनिटीज़ बार बार नहीं आती। मुझे लगता है किसी और से बात करनी चाहिए। वो सिंह साहब बैठे हैं बिल्कुल आखिर में, और मुझे ये पूरी पूरी भरोसा है कि उनको कनाडा ही जाना है। आपका नाम क्या है बाजी?
वरुणदीप सिंह।
वरुणदीप सिंह जी, कनाडा जाना है आफ्टर ट्वेल्थ ग्रेजुएशन के बाद।
जी जी। नहीं, ग्रेजुएशन के बाद। जी।
क्या लगता है आपको कि सबसे बड़ी चिंता ये होती है पेरेंट्स के लिए, क्योंकि आप भी मुश्किल होता है, एक बड़ा अमाउंट आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना है वहाँ पहुँचने के लिए, उसके बाद स्टडीज़ में भी रहता है, सब कुछ रहता है, तो यहाँ पे आपको लगता है कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। और ये जो फेयर होने जा रहा है संडे को, केसी ओवरसीज़ करवा रहा है, इसमें लगता है कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी होगी?
हाँ बिल्कुल हुई, क्योंकि हमें पता चलेगा, एक्सपोजर एक मिलेगा कि बाहर की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेज हैं, वो कैसे हैं, क्योंकि हमारे लिए वो एक स्ट्रेंज, पूरी कंट्री स्ट्रेंज है, अजनबी, हमें वहाँ का ना कॉलेज का पता नहीं, यूनिवर्सिटी का पता है।
अजनबी है बिल्कुल वो। हाँ,
सो ये जो फेयर होगा, इस फेयर के अकॉर्डिंग हमें पता चलेगा कि बाहर के कॉलेजेस, बाहर के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो कैसे हैं, हमें बाहर जाके कौन सी फैसिलिटीज़ मिलेगी, कौन सी नहीं मिलेगी।
ऑल द बेस्ट. मैंने कहा जैसे कि यहाँ सपने पूरे किए जाते हैं, पूरी कोशिश की जाती है कि जो सपना माँ बाप ने देखा है, और मैं कई ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिन्होंने अपने ज़मीन और घर बेच दिए ताकि उनके बच्चे सेटल हो जाएं बाहर जाकर, ताकि वो पूरा परिवार जो है उस मुश्किल से बाहर आ जाए। लेकिन जब धोखा हो जाए, जब ऐसी चीज़ें, ऐसे एजेंट सामने आ जाएं, ऐसे एजुकेशन हब सामने आ जाएं, क्योंकि उसमें यू टर्न नहीं होता, आपने एक बार कर दिया उसके बाद आप कुछ कर नहीं पाते। इसलिए इस तरह के फेयर जो केसी ओवरसीज़ कंडक्ट करने जा रहा है, ये कमाल है। मैं ज़्यादा और टाइम वक्त नहीं लूँगा इनका। आपका नाम क्या है बाजी?
श्रीमन।
सॉरी?
श्रीमन।
श्रीमन साहब, आप तो मुझे अंग्रेज़ लग रहे हो।
<laughs> नहीं नहीं, मैं इंडिया से ही हूँ।
इंडिया से ही हो। कहाँ जाना है आपको?
प्राउड। मेरे को यूके।
यूके जाना है।
जी।
तो क्या कहना चाहोगे? सबसे पहले मुझे ये बताओ, केसी ओवरसीज़ के बारे में क्या कहना चाहोगे?
केसी ओवरसीज़ एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। अ, मेरी सिस्टर भी इधर से ही आइल्स करके गई थी and she is in Canada अभी राइट now. And उसी ने मेरे को रिकमेंड किया कि तेरे को भी अगर बाहर के लिए आइल्स के लिए प्रिपेयर करना तो you should go to KC Overseas.
और ये जो फेयर होने जा रहा है इतवार को, जो फेयर होगा, ये छः कंट्री के लोग यहाँ पे आएंगे, आपसे मुलाकात करेंगे, आपको जानने का मौका मिलेगा, रूबरू हो जाओगे, कोई पैसा नहीं लगना है आपको, लाखों रुपए खर्च करके उनकी शक्ल नहीं देखनी है आपको, सिर्फ दो चार किलोमीटर जाके उनसे मुलाकात करनी है।
जी।
तो किस तरह का ये एफर्ट्स हैं केसी ओवरसीज़ के?
अ, पहली बात तो मेरे हिसाब से जब मैंने प्रिपेयर करना शुरू किया आइल्स का, ये फ़र्स्ट टाइम इवेंट हो रहा है ऐसा पूरे जम्मू में किसी ने इतने बड़े लेवल पर ऑर्गेनाइज़ किया हो जहाँ पे हर कंट्री से five six seven eight colleges आ ही रहे हैं। मतलब आपको किसी भी मेन कंट्री जाना हो, यूएस, कनाडा, यूके, हर कंट्री से आ रहे हैं।
हम्म।
तो एक ये बहुत अच्छा इवेंट है जहाँ पे आप अपने डाउट्स लेके जा सकते हो। अगर आपको किसी चीज़ का डाउट है कि मेरे आइल्स में इतना स्कोर है, मैं कि आप इसके लिए कंपैटिबल हूँ कि नहीं हूँ, एक तो पहली बात आप इसके लिए जान सकते हो।
हम्म।
और दूसरी बात आपको नॉलेज भी मिलती है अराउंड कि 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 कैसे सारी यूनिवर्सिटीज़ वर्क करती हैं या उनका एजुकेशन सिस्टम कैसा है।
एब्सोल्युटली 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 बिल्कुल सही कहा इन्होंने। जैसा कि मैंने पहले कहा कि आपको लाखों रुपए इन्वेस्ट करने के बाद उन लोगों से मुलाकात करनी है। तो ये मुझे लगता है कि ये शानदार है, इसके लिए वर्ड्स नहीं है। कुछ लोग और भी हैं जिनके चेहरे पे स्माइल है क्योंकि उनका वीज़ा आ गया है। केसी ओवरसीज से ही उन्होंने शुरुआत की थी, यहीं अपना सपना लेकर आए थे, वो सपना पूरा हो गया। अब वो मुझे लगता है जल्दी ही जहाज़ पे बैठ जाएंगे। आपका नाम क्या है बाजी? आप तो मिठाई लेके आए हो।
जी जी।
ये मिठाई आप क्या कहाँ कहाँ के लिए आपने जाना है?
अ, मैंने यूके के लिए अप्लाई किया। मैंने पहले कनाडा एंड यूके दोनों का डिसाइड किया था and my name is Ashish Malhotra and मेरा ड्रीम सिटी थी लंदन एंड मैंने केसी ओवरसीज से ही सब स्टार्ट किया था आइल्ट्स वगैरह एंड यहीं से मेरा सारा जर्नी स्टार्ट हुई है एंड दो दिन पहले मेरा वीज़ा का डिसीजन आया and that's why I have come here to celebrate my मैं जनवरी में निकल रहा हूँ यहाँ से।
कब जा रहे हो? माँ बाप खुश हैं?
जी बहुत खुश।
जो इन्वेस्टमेंट वो कर रहे हैं, मुझे लगता है कि उनको लगा कि सही हाथ में गई है।
जी जी। जी बिल्कुल सही हाथ में गई है एंड मैं अपनी जान लगा दूंगा, पूरी कोशिश करूंगा कि जो सपने मैंने देखे हैं, जो मेरे बाबा माँ बाप ने देखे हैं, उन्हें मैं पूरा कर पाऊँ। एंड केसी ओवरसीज़ के भी इसमें काफ़ी काफ़ी हाथ है, so I am very thankful to KC Overseas.
Thank you, thank you very much. कुछ सपने लेकर आए हैं, कुछ सपने पूरे हो गए। केसी ओवरसीज़ एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले कर रहा है और इनकी दो ब्रांच हैं, एक गांधीनगर में, यहाँ से मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, और दूसरी टाली मोड़ मीरा साहब में। अब मैं केसी ओवरसीज़ की मैनेजमेंट से आपकी मुलाकात करवाता हूँ। इतने एफर्ट्स क्यों? 2017 में आपने एजुकेशन फेयर करवाया, 2022 में आप फिर इन बच्चों को, पूरे जम्मू के बच्चों को जो केसी ओवरसीज़ में इस वक्त शिक्षा ले रहे हैं वो नहीं, पूरे जम्मू कश्मीर से आप इस फेयर का हिस्सा बन बन सकते हो। इतवार को, कमिंग संडे, जो आने वाला इतवार है, तब ये फेयर होने जा रहा है रेडिसन ब्लू में। आप सब इसका हिस्सा बनिए। मैनेजमेंट से बात करते हैं कि उन्होंने इस तरह के डिसीजन जो ले रहे हैं, इतनी ट्रांसपेरेंसी किस तरह से सब चीज़ें मैनेज करते हैं। आइए उनसे बात करते हैं। जो जानकारी मैंने आपको दी उस पर मोहर लगाने के लिए केसी ओवरसीज़ की मैनेजमेंट मेरे साथ है, उनसे बात करते हैं क्योंकि हैरानगी होती है इस तरह की रिपोर्ट भी करते हुए। ये रिपोर्ट करने से पहले मैंने दस बार इनसे पूछा, जो आप कह रहे हो वो सभी कंट्री के लोग चलकर हमारे स्टूडेंट्स के पास, हमारे उन पेरेंट्स के पास आ रहे हैं जो अपने बच्चों का भविष्य अब्रॉड में देखते हैं। इन्होंने कहा हाँ, जो आप बता रहे हो वो सच है। मैं इनसे बात करता हूँ। सबसे पहले सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम वरुण शर्मा है।
वरुण साहब, ये बताएं कि मैंने ये बताया है कि पाँच से छः कंट्रीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के, वो जम्मू शहर में आ रहे हैं, हमारे बच्चों से मुलाकात करेंगे जो इच्छुक हैं अब्रॉड जाने के। क्या ये सही है?
बिल्कुल सही है सर। यूनिवर्सिटी के डायरेक्ट डेलीगेट्स, आपने बोला जैसे रिप्रेजेंटेटिव्स आ रहे हैं, ऑन स्पॉट असेसमेंट करेंगे उनकी प्रोफाइल की बच्चों की। अगर वो एलिजिबल हैं वो ऑन स्पॉट उनको बता के जाएंगे। कोई ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट जैसे कि कई बार काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो उनको रहता है कि शायद मेरा होगा या नहीं होगा यार, या मेरे मॉड्यूल्स में बैंड्स कम हैं, तो डायरेक्ट आप उनसे डेलीगेट से इंटरेक्ट कर सकते हो, वो आपको ऑन स्पॉट इवेल्युएट करके बता देंगे आपकी प्रोफाइल।
सबसे पहला सवाल जो है, जो लोग जानना चाहते हैं, कहाँ पे होने जा रहा है, क्या टाइमिंग है और कौन-कौन सी कंट्री के जो डेलीगेट्स हैं वो आ रहे हैं?
ये हमारा सर कमिंग संडे को है, ट्वेंटी नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, सुबह दस से लेकर शाम पाँच बजे तक, साढ़े दस से पाँच है इनफैक्ट। और कंट्रीज़ हमारी यूएस है, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और स्वीडन।
ये केसी ओवरसीज़ के जो बच्चे आपसे एजुकेशन ले रहे हैं वही इसका हिस्सा बनेंगे या सबके लिए ओपन है?
ये सर सबके लिए ओपन है, बिल्कुल फ्री एंट्री है। It is available to every student who is actually aspiring to study overseas. अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स, अपने पासपोर्ट या कोई अगर एग्ज़ाम उन्होंने लिखा हुआ लाइक आईएल्ट्स, टोफल, पीटीई कुछ भी, वो आए और इसका बेनिफिट उठाएं।
सर, कुछ बच्चों के मन में ये सवाल भी होगा जो अभी माइंड बना रहे हैं कि उनको आईलेट्स करना है, वो भी आ सकते हैं क्योंकि उनको एक्सपोजर हो जाएगा, लोगों से मुलाकात करनी है, वो आ सकते हैं जब वो एलिजिबल नहीं है?
नहीं नहीं सर, बिल्कुल आ सकते हैं, पेरेंट्स के साथ आ सकते हैं। बाकी अपने डॉक्यूमेंट्स अपार्ट फ्रॉम आईएलटीएस, बाकी उनका जो पासपोर्ट या एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स हैं और या कोई एक्सपीरियंस है उसको लेकर आएँ, अपनी प्रोफाइल इवेल्युएट करवाएं। उनको आईएल्ट्स लिखने से पहले ही पता चल जाएगा कि हमारी क्या रिक्वायरमेंट है, क्या मीट करनी है, और एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा।
इन लोगों को क्या चाहिए, ये क्या चाहते हैं, वो मिल जाएगा।
बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सर, सवाल ये है कि 2017 में भी केसी ओवरसीज़ ने ये कंडक्ट करवाया था, इसी तरह के लोग बाहर से आए थे। 2022 में फिर इतनी ट्रांसपेरेंसी, सब कुछ आपने साफ करके रख दिया। जो चल रहा था वो ठीक नहीं था कि बच्चों को एक मोटी रकम देनी है, लाखों रुपए खर्च करने हैं, उसके बाद जाकर उस कॉलेज यूनिवर्सिटी का चेहरा देखना है, उन लोगों से मुलाकात करनी है, ये सब क्यों?
एक्चुअली ना सर, कोविड के बाद ना इस इंडस्ट्री में एक पैराडाइम शिफ्ट आया है, तो स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज है बिकॉज बड़ी चीज़ें कुछ ऑनलाइन चली गई, कुछ सारा आपको पता ही है, जो क्लासेस भी ऑनलाइन हुई थी, फेस टू फेस थी नहीं, उसमें स्टूडेंट बहुत, पेरेंट्स बहुत कंफ्यूज है इनफैक्ट। सो हमने ये हमारी जो हायर मैनेजमेंट हेड ऑफिस हमारा नागपुर में है, we are pan India level company, in fact South Asia में सारी प्रेजेंस है। तो हमने उनके साथ डिस्कस करके हमने ये कुछ छः महीने पहले से प्लान शुरू किया था, यूनिवर्सिटीज़ को इनविटेशन भेजी थी, वो एग्री हुई जम्मू आने के लिए। तो मुझे लगता है जम्मू वालों के लिए इससे बड़ा बेनिफिट और इससे ज़्यादा एक आप बोलोगे गुड न्यूज़ नहीं हो सकती कि डायरेक्ट वो आए, immediately they'll come to know एक यूनिवर्सिटी का representative, the university which represent around three hundred four hundred courses, तो आपको इमीडिएटली उनसे पता चल जाएगा कि मैं इस कोर्स के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ।
एक और अहम सवाल, ये सवाल मेरे नहीं हैं, ये उन बच्चों के हैं, उन पेरेंट्स के हैं जो अपने बच्चों का भविष्य अब्रॉड में देख रहे हैं।
केसी ओवरसीज़ को क्या चार्जेस हैं इस सब में, क्या आप क्या चार्ज करोगे उन लोगों से?
हमारी जो हम वीज़ा करते हैं एडमिशन में, we don't charge students. हमारी जो प्रोसेसिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री हैं। दूसरा, जो वहाँ पर एंट्री है वो भी बिल्कुल फ्री है। तो स्टूडेंट्स को मैं यही मैसेज दूंगा, आप खुद से मत ये डिसाइड करो कि हम एलिजिबल हैं या नहीं हैं, आप डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव से मिल लो। If you are eligible, वो इमीडिएटली आपको बता देंगे, आप ऑफर प्रोसेस करो application, you will get the offer. तो एक बार आना चाहिए। This is बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल।
golden opportunity है इस इतवार को, आपको कुछ खर्च नहीं करना है, उन लोगों से मुलाकात करनी है।
दस पंद्रह मिनट के लिए टाइम निकाल के प्लीज़ आओ। साढ़े दस से पाँच है, संडे है, फ्री है। जो वर्किंग होंगे पेरेंट्स उनको भी फ्री है, तो पेरेंट्स के साथ आओ प्लीज़।
एब्सोल्युटली, केसी ओवरसीज़ ने बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है। सिंह साहब हमारे साथ बैठे हैं। मैंने पहले ही बताया अपनी रिपोर्ट में कि केसी ओवरसीज़ की दो ब्रांचेज़ हैं, एक गांधीनगर में और दूसरी टाली मोड़ मीरा साहब में। उसके इंचार्ज हैं सिंह साहब। सर, आपका नाम क्या है?
परमजीत सिंह सर।
यहाँ तक मैं जानता हूँ, मुझे नॉलेज है, चाहे मैं गलत हूँ सही हूँ पता नहीं, क्योंकि जो ये एरिया है यहाँ पे मैक्सिमम लोग जो हैं वो बाहर जा चुके हैं और जो आने वाली जनरेशन है वो फ्यूचर बाहर ही देख रही है अपना। तो उन लोगों के लिए ये बड़ा सुनहरी मौका है। क्या कहना चाहेंगे सर?
सर, ये जो बेल्ट है फ्रॉम सतवारी टू जो आपका आरएसपुरा तक है, they are very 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 much in this sector. वो सारे के सारे बच्चे इच्छुक हैं बाहर जाने के लिए। They want a good country, a good platform to go abroad. तो मैं यही कहूँगा सबको, जैसे सर ने बताया कि uh, ये सबके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ सारी पब्लिक को, सारे बच्चों को कि इस टाइम पे इस इंडस्ट्री में डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है।
हम्म
मतलब डिस्ट्रैक्शन से मेरा मतलब है कि जो कंसल्टेंट्स हैं, जो एजेंट्स हैं, वो एक्चुअल पोजीशन उनकी फ़ाइल की बच्चों के साथ डिस्कस नहीं करते और वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो बच्चों के बीच में कॉन्फिडेंस बिल्ट नहीं करता कि हम किसके पास जाएं, किसके पास नहीं जाएं।
हम्म
तो मेरा यही इस चैनल के माध्यम से मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप सब बच्चे जो जाना चाहते हैं, जो इच्छा रखते हैं बाहर जाने की, वो हमारे पास ना आके डायरेक्ट डेलीगेट्स के साथ बैठ के डिस्कस करें अपनी फ़ाइल, सो that कि उनको ये पता चल सके कि वो स्टैंड कहाँ कर रही है उनकी फ़ाइल, क्या वो एलिजिबल हैं या नहीं हैं, अगर हैं तो कितने परसेंट चांसेस हैं उनके, वीज़ा श्योरिटी कितनी है, वीज़ा मिलेगा नहीं मिलेगा, कितना टाइम लगेगा।
हम्म
तो केसी ओवरसीज़ जम्मू का यही इनिशिएटिव है कि प्रोसेसिंग तो एक एक अलग फैक्टर है, वो फाइनेंशियल फैक्टर को मैं छोड़ूंगा क्योंकि वो तो पिछले जितने सालों से हम यहाँ पे काम कर रहे हैं, आ, हमारी एक ही एक ही फोकस रहा है, हमने बच्चों से चार्ज नहीं किया कभी, कभी भी हमने किसी स्टूडेंट को चार्ज नहीं किया।
हम्म
वो वो इसीलिए नहीं किया क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास इतना पैसा ही नहीं होता अफोर्ड कर पाएँ, कुछ कंसल्टेंसीज चार्ज करती हैं, बट हमारी स्टार्टिंग से यही फोकस रहा है कि बच्चों से चार्ज नहीं करना।
एब्सोल्युटली पाजी, यहाँ एक सवाल और है।
जब ये मैसेज पब्लिक डोमेन में जाएगा, उन बच्चों के पास जाएगा, उन पेरेंट्स के पास जाएगा जो एलिजिबल हैं, जिन्होंने आईलेट्स कर लिया या फिर करने जा रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो अभी नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, एलेवेंथ में हैं, एट्थ में हैं, लेकिन उनकी मंजिल वही अब्रॉड है, वहाँ जाना है। वो पेरेंट्स भी शायद मायूस हो गए होंगे, ये रिपोर्ट देखकर वो मायूस हो जाएंगे, हमारे बच्चों को मौका नहीं मिलेगा इन डेलीगेट से मिलने का। क्या लगता है 2017 में आपने करवाया, 2022 में आप करवाने जा रहे हो, ये कितने टाइम स्पैन के बाद ये लोग रिपीट होंगे, ये लोग वापस आप इनको बुलाओगे ताकि सबको मौका मिल सके?
देखो सर, मैं यही समझता हूँ कि ये सक्सेसफुल होगा और ये सक्सेसफुल हुआ तो हम पीरियोडिकली और ऐसे इवेंट्स करने जा रहे हैं। We are planning for that. हमारी हेड ऑफिस के साथ रेगुलर इस चीज़ पे बात चल रही है कि इस इंडस्ट्री का यहाँ पे इतना ज़्यादा हब नहीं बना हुआ अभी। हम ये चाहते हैं कि सिर्फ कंसल्टेंट्स के साथ बच्चा इंटरेक्ट ना करे उतना ज़्यादा, उसके अलावा हम डायरेक्ट अगर एक यूनिवर्सिटी का डेलीगेट को यहाँ पे इनवाइट करेंगे।
आपने अपने आप को बीच में से निकाल दिया।
नहीं, निकाला नहीं है, but we are the common people between the students and between the
आपने ये कहा जो हम कह रहे हैं उस पर यकीन मत करो, यहाँ आपने जाके पढ़ना है, आप डायरेक्ट उनसे बात करो।
हाँ, हम इसीलिए कह रहे हैं कि क्योंकि इसमें एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना इस इंडस्ट्री में बड़ा ज़रूरी है।
एब्सोल्युटली। आपको एक आखिरी सवाल, बड़े कम शब्दों में आप इसका जवाब दीजिएगा। जो पेरेंट्स, जो स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि हमने अपने गाढ़े खून पसीने की कमाई बच्चे पे इन्वेस्ट करनी है, कहीं आपकी इंडस्ट्री में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो उनको मिसगाइड कर देते हैं, वो मुश्किल में आ जाते हैं और ज़िंदगी भर उससे कभी उबर ही नहीं पाते?
सर देखो, मैं किसी के लिए ऊपर कोई पॉइंट आउट तो नहीं करूँगा, बट अच्छे लोग भी हैं इस दुनिया में, बुरे लोग भी हैं, बट हमारा जो मकसद है हम उस, उसके ऊपर बात करना चाहते हैं। जो इतनी, इतने बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी से डेलीगेट्स आ रहे हैं, उनको बुलाने का एक ही मकसद है, वो आए। Transparency is the only factor, उसी के लिए हम लड़ रहे हैं कि आएँ और आके यहाँ पे अपने जो यहाँ के, यहाँ की जो लोकल पब्लिक है उनके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी कि हम, हम तो एक माध्यम ही है ना, हम तो एक माध्यम है, हम उनको ये बता सकते हैं कि भाई ये लोग हैं जिन्होंने आप, आपको कल जाके आप इनको देखोगे वहाँ पे, ये वहाँ का कोई डेलीगेट है, ये उसी यूनिवर्सिटी में आपको मिलेगा, आप उनके साथ खुद इंटरेक्ट करो।
एब्सोल्युटली।
अगर आपको हमारी कहीं पे हेल्प चाहिए हम तो करेंगे ही करेंगे, we are there for them. But ये है कि एक, एक अच्छा प्लेटफॉर्म हर एक स्टूडेंट्स को यहाँ से इस, इस, इसके माध्यम से मिलेगा।
शुक्रिया केसी ओवरसीज़। मुझे लगता है कि इस तरह की ट्रांसपेरेंसी हर जगह होनी चाहिए। केसी ओवरसीज़ ने एक बड़ी ही कामयाबी से 2017 में ये हुआ था और 2022 में इतवार को, कमिंग संडे को ये होने जा रहा है होटल रेडिसन ब्लू में साढ़े दस से पाँच बजे तक, और सबके लिए ओपन है, सभी स्टूडेंट्स के लिए, सभी पेरेंट्स के लिए ओपन है। आप यहाँ पे आएँ, उन लोगों से मुलाकात करें। पहली बार मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, आप उन लोगों से बात करें, उन लोगों से इंटरेक्शन करें जो अब्रॉड में आपको पढ़ाएंगे। एक बार फिर उन कंट्रीज़ के नाम लेने जा रहा हूँ, यहाँ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के लोग यहाँ पे आ रहे हैं, वो है Canada, Australia, New Zealand, UK, America, Sweden. मैंने ठीक कहा सर? ये लोग यहाँ पे आ रहे हैं। इस अपॉर्चुनिटी को अपने हाथ से मत जाने दीजिएगा। आपने सोच रहे हैं आपने जाना है, नहीं जाना है, एक साल बाद जाना है, दो साल बाद जाना है, आप केसी ओवरसीज़ की इस कोशिश को अपने हाथ से यह मौका निकलने मत दें। वो लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं, अब्रॉड चलकर आपके घर तक आ रहा है। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state Sentinel के लिए।